कोल्हापुर से निकट आज पुनः एक बार रुस्तुमे जमा, फाजल खान, सर्जेराव घाटगे, फतेह खान उसी शत्रु के सामने खड़े थे, Shivaji Maharaj के। फाजल तो मन ही मन में कई बार Shivaji Maharaj को मार चुका था। बीजापुर से वो पूरी सेना को तैयार करके लाया था। फिर एक बार ढेर सारे घोड़े, हाथी इनको भी साथ में लाया था। आजकल आदिल शाही सरदार घोड़े, हाथी ये आदिल शाह से सिर्फ Shivaji Maharaj के लिए ही मांग रहे थे, ऐसे हो रहा था। खैर, फिर एक बार Shivaji Maharaj को सामने देख उसे सारी बातें याद आने लगी। फाजल ही नहीं, कहीं ना कहीं रुस्तुमे जमा, बीजापुर के सैनिक, हाथी, घोड़े सभी की नजरों के सामने से जावली और पार गांव में हुई हार गुजरी। वही सामने Shivaji Maharaj के पक्ष का जावली और पार गांव में मिले हुए विजय से विश्वास द्विगुणित हो गया था। इन सारे आदिलशाही वीरों को पुनः एक बार सामने देख Shivaji Maharaj के चेहरे पर स्मित छलका। अभी कुछ ही दिन पहले इन सारे वीरों को वो आजमा चुके थे। बस देर थी तो युद्ध का शंख फूकने की। एक एक Maratha शेर बीजापुर की मनोबल से पहले ही हारी हुई सेना पर भारी पड़ने लगा। घास के पत्तों को छुरा जैसे काटता है वैसे बीजापुरी सेना कटनी शुरू हुई। ऐसी कठिन परिस्थिति में बीजापुर की सेना को धैर्य दिखाने वाले सरदार की जरूरत थी। आखिर उन्हें वो धैर्य दिखाने वाला सरदार, नहीं नहीं नेता मिल गया। वो था AFZAL KHAN का पुत्र फाजल खान। आखिर फाजल खान ने सारा धैर्य, सारा आत्मविश्वास और सारी शक्ति इकट्ठा कर युद्ध मैदान से पलायन करने में पहल की। फिर क्या था, आदिल शाही सरदारों को जो नेता चाहिए था वो मिल गया। एक एक करके सारे बीजापुरी सरदारों ने फाजल का रास्ता अपनाया। ये देख Shivaji Maharaj का स्मित हंसी में परावर्तित हुआ। AFZAL KHAN का वध होते ही सूचना देने के लिए तोपें दागी गई। बेचारे Afzal के सैनिक दोपहर का भोजन करके सो रहे थे। उन्हें लगा मुलाकात यशस्वी होने के सम्मान में तोपें दागी गई, पर हुआ कुछ और ही। इतने समय से शांत और निसर्ग सौंदर्य से भरा हुआ पार गांव और आजू-बाजू का जंगल हर हर महादेव की गर्जना से गूंज गया। क्या हो रहा है ये समझने से पहले ही Maratha मावळे Afzal की सेना पर टूट पड़े। कौन, क्या, कहाँ, इन प्रश्नों के उत्तर मिलने से पहले ही मराठों ने आक्रमण कर दिया। गनीमी कावा अर्थात गोरिल्ला वॉरफेयर की तकनीक उपयोग में लाकर मराठों ने आक्रमण किया। मराठों ने एलिमेंट ऑफ सरप्राइज तथा पार और जावड़ी के भूगोल का ज्ञान और Afzal के वध से द्विगुणित हुए विश्वास से Afzal की सेना को एक एक करके Afzal के पास भेजना शुरू किया। अब उसकी सेना पर Afzal मर गया इसलिए छूट गया ऐसे सोचने की पारी आई। अर्थात पार गांव में Shivaji Maharaj की सेना ने Afzal की सेना का अपार नुकसान किया। जो सिपाही जावड़ी के जंगल में वाई की ओर भागने लगे, उनका समाचार जावड़ी में छिपी कान्होजी जेधे नाइक की सेना ने लिया। शिव भारत अनुसार Afzal का पुत्र फाजल खान, मूसे खान, अंकुश खान इन्हें जावड़ी के जंगल में प्रतापराव मोरे मिला, जो जैसे तैसे उन्हें वाई तक ले आया। वहां से बिना अधिक समय गवाए ये सारे आदिलशाही भयभीत वीर अपनी जान बचाकर बीजापुर की ओर निकले। शिव भारत अनुसार महाबलेश्वर के पहाड़ पर छिपे नेतोजी पालकर देरी से पहुंचे, इसी कारण ये सारे आदिलशाही सरदार बीजापुर भागने में यशस्वी रहे। वहीं शिव भारत अनुसार Afzal की सेना के सरदार जाधव, पांढरे, खराटे और सिद्धि हिलाल इन्होंने इसी क्रम से सुपे, शिरवल प्रांत, सासवड़ और पुणे ये प्रांत जैसे जीत लिए थे, उन सारे प्रांतों पर Shivaji Maharaj के सैनिकों ने उसी दिन हमला कर दिया। अब ये सारे सरदार पकड़े गए, पर इन्होंने हिंदवी स्वराज्य के लिए अपनी तलवार उपयोग में लाने की विनती Shivaji Maharaj को की और महाराज ने बड़े आनंद के साथ इन्हें स्वराज्य की सेवा में शामिल किया। हो न हो Afzal का आक्रमण स्वराज्य पर एक बहुत बड़ी आपत्ति था, पर उसे मारकर महाराज ने उससे भी बड़ा इतिहास रचा। परंतु महाराज वहीं नहीं रुके, उन्होंने इस संधि का सही उपयोग किया। दूसरे ही दिन वो वाई पहुंचे और वहां से उन्होंने तीन दिशा में स्वराज्य वृद्धि करना शुरू किया। उन्होंने पश्चिम में अर्थात कोकण में दोरोजी को भेजा। वो स्वयं नेतोजी पालकर के साथ दक्षिण दिशा के लिए निकले और वहां से आगे महाराज ने नेतोजी पालकर को बीजापुर की ओर भेजा। दोरोजी का कोकण पर आक्रमण। इनका नाम या तो दोरोजी या धारोजी या दरियाजी था। ब्रिटिश रिकॉर्ड्स में हेनरी रेविंगटन ने उसके सूरत के काउंसिल को जो पत्र लिखा है उससे पता चलता है कि दोरोजी ने दाभोळ का दुर्ग, जैतापुर और कुडाल का दुर्ग जीत लिया। इन स्थलों के अलावा दोरोजी ने स्वराज्य का जो कोकण में विस्तार किया है वो हम नीचे दिए हुए मैप में देख सकते हैं। Shivaji Maharaj ने पन्हाड़ा जीत लिया।
पन्हालगढ़ को आदिल शाह की दूसरी राजधानी कहा जाता था। ये दुर्ग जीतने के लिए बहुत कठिन था, पर Shivaji Maharaj और उनके मावड़ों ने अपार कष्टों के पश्चात इसे जीत लिया। शिव भारत में इसका वर्णन है। इस पन्हालगढ़ को Shivaji Maharaj ने घेर लिया है। ये देख दुर्ग के प्रमुख ने उन पर असंख्य शस्त्र, पत्थर और अग्निबाणों का वर्षाव किया, तोपें भी चलाई, पर जवाब में Shivaji Maharaj के सैन्य ने भी अग्निबाणों का वर्षाव किया। फिर सारे विरोध को मुंह तोड़ जवाब देकर Shivaji Maharaj के मावड़े दुर्ग पर चढ़े और उन्होंने दुर्ग जीत लिया। पहले Afzal का वध और उसके पश्चात पन्हालगढ़ की जीत, ये सुनकर आदिल शाह बादशाह के क्रोध की कोई परिसीमा नहीं बची। उसने रुस्तुमे जमा नाम के एक सरदार को सेनाधिकारी बनाकर पुनः एक बार महाराज पर आक्रमण करने पन्हालगढ़ भेज दिया। शिव भारत अनुसार रुस्तुमे जमा के साथ नीचे दिए गए सरदार थे। वो थे मलिक इतबार, सादात, फतेह खान, मुल्ला हाय, फाजल खान, सर्जेराव घाटगे, संताजी घोरपड़े। इसके अलावा इस युद्ध में Shivaji Maharaj के साथ जो सरदार थे उनकी भी सूची शिव भारत में दी है। वो थी नेतोजी पालकर, भीमाजी वाघ, सरदार खराटे, सरदार पांढरे नाइक, गोदाजी जगताप, सिद्धोजी पवार, हीरोजी इंगळे, सिद्दी हिलाल, सरदार जाधव और सरदार महाडिक। इन दोनों सेनाओं के बीच युद्ध कोल्हापुर से निकट हुआ, ऐसा शिवभारत कहता है। दोनों सैन्यों की रचना शिवभारत अनुसार कुछ ऐसी थी। अपने सेना के ठीक बीचों बीच Shivaji Maharaj खड़े थे और उनके सामने रुस्तुमे जमा खड़ा था। रुस्तुमे जमा ने अपने दाईं ओर सादात और मलिक इतबार को रखा था। वही सादात पर आक्रमण करने के लिए Shivaji Maharaj ने अपनी बाईं ओर सिदोजी पवार को रखा था और मलिक इतबार पर हमला करने की आज्ञा हीरोजी इंगळे को दी थी। रुस्तुमे जमा के बाईं ओर फाजल खान था, इसलिए Shivaji Maharaj ने उसके सामने नेतोजी पालकर को नियुक्त किया। सरदार फतेह खान और मुल्ला हाय, इन दो सरदारों को रुस्तुमे जमा ने चारों दिशाओं से अपनी सेना का रक्षण करने की आज्ञा दी। वही संताजी घोरपड़े और सर्जेराव घाटगे इनको क्रम से दाईं और बाईं ओर रखा। Shivaji Maharaj ने गोदाजी जगताप को संताजी घोरपड़े और सर्जेराव घाटगे इन पर आक्रमण करने भेजा। वही सरदार खराटे और पांढरे इन्हें नेतोजी पालकर के साथ फाजल खान पर आक्रमण करने की आज्ञा की। भीमाजी वाघ मुल्ला हाय का समाचार लेने वाला था, तो सरदार महाडिक फतेह खान का।
सिद्दी हिलाल और जाधव इन्हें भी मलिक इतबार पर आक्रमण करने की आज्ञा दी गई थी। घनघोर संग्राम हुआ, पर ज्यादा देर नहीं चला। अफजल का वध, पार और जावली में मिला हुआ यश और पन्हालगढ़ पर मिली हुई जीत से मराठे और शेर बने थे। वहीं आदिल शाही सेना झूठा धैर्य लाकर लड़ने का प्रयास कर रही थी। मराठों ने हर जगह से आदिल शाही सेना को कैची में पकड़ा। फिर क्या था, बस मराठों की ही तलवारें चल रही थी। आदिल शाह के सैनिक कम होते जा रहे थे। ऐसी संकट की घड़ी में आदिल शाही सेना को एक नेता की जरूरत थी जो स्वयं धैर्य दिखाता, और उन्हें वो नेता फाजल खान के रूप में मिल गया। शिव भारत कहता है, फाजल खान ने सारा विश्वास, सारा धैर्य और सारी शक्ति इकट्ठा करके एकदम युद्धभूमि से पलायन कर दिया। फिर क्या था, आदिल शाही सेना को जो नेता चाहिए था वो उन्हें मिल गया। फिर रुस्तम जमा, सादात, इन सारे आदिल शाही वीरों ने फाजल का मार्ग अपनाया और वो भी पलायन करने लगे। ये लड़ाई भी Shivaji Maharaj ने जीत ली। शिव भारत अनुसार महाराज को इसमें बारह हाथी और हजार या दो हजार अश्व मिले। और हाँ, ये लड़ाई खुले मैदान की थी। सो जो ये समझते हैं कि Shivaji Maharaj केवल गोरिल्ला वॉरफेयर से ही लड़ सकते हैं, उनके लिए ये एक आश्चर्यचकित करने वाला पर कड़वा सच है। उसके उपरांत महाराज ने नेतोजी पालकर को बीजापुर की ओर भेज दिया। उन्होंने शिव भारत अनुसार आदिल शाह के छत्तीस गांवों को लूटा, पर इस प्रदेश को उन्होंने स्वराज्य में शामिल नहीं किया। अफजल वध ये इसलिए भी महत्वपूर्ण था क्योंकि ना केवल आदिल शाह को पर पूरे भारतवर्ष को इस घटना से Shivaji Maharaj का परिचय हुआ। समकालीन ब्रिटिश, डच तथा फ्रेंच पत्रों में जो लिखा है उससे पता चलता है कि वो ऐसा सोच रहे थे कि आदिल शाह का अंत अब नज़दीक आ गया है। अफजल वध पश्चात स्वराज्य का विस्तार नीचे दिए गए मैप में देखा जा सकता है। अब स्वराज्य को चलना नहीं था, दौड़ना था, उड़ना था। तीन सौ सालों से सोए हुए महाराष्ट्र को ही नहीं, पूरे भारतवर्ष को स्वतंत्रता के सपने आने लगे। महाराज आनंद और समाधान से पन्हालगढ़ पर पहुंचे। उनके शांत चेहरे पर स्वराज्य विस्तार का आनंद दिखाई दे रहा था और पिता शाहजी, बंधु sambhaji, इनके लिए हुए प्रतिशोध का समाधान। कल तक स्वराज्य की नींद अफजल ने उड़ाई थी, आज सारा स्वराज्य समाधान से सो गया था।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। ऐसे ही वीडियोस आगे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।